Hello friends, स्वागत है आप सभी का solutionwithrishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में fill in the blanks से रिलेटेड Practice Set लिया है। इस Practice Set में 32 क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना है कि आप लोगों ने 32 में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिन मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। YouTube चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा। तो इस मेंबरशिप सेक्शन में आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। और पीडीएफ फाइल्स के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लास्ट में आप लोगों ने 32 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए इस Practice Set को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में आपको ऐसी verbs बताऊंगा जिनके साथ हमेशा आपको जीरंड यूज़ करना है। जीरंड क्या होता है? तो जीरंड होता है verb की फर्स्ट फॉर्म में जब हम आईएनजी लगा देंगे तो ये हमारा बन जाता है जीरंड। आप सभी लोग याद रखिएगा। तो इस वीडियो में ऐसी verbs जानेंगे जिनके बाद हमेशा जो है आपको जीरंड यूज़ करना है, कभी भी उनके साथ इन्फिनेटिव नहीं आएगा। आपको हमेशा याद रखना है ऐसी verbs जिनके बाद हमेशा जीरंड आती है। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में ज़रूर बनते हैं कि ऐसी कुछ verbs होती हैं जिनके साथ हमेशा जो है फिक्स होता है कि इसके बाद जीरंड आएगा। तो ऐसी verbs मैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, question number 1, he admitted blank me. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो जो एडमिट verb है इसके बाद क्या आएगा? तो एडमिट जो verb है इसके बाद जो आएगा ये हमेशा जीरंड आता है। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ये चीटिंग, यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो चीट ये verb जो लिखी हुई है इसमें हम आईएनजी लगा देंगे तो ये हमारी बन जाएगी जीरंड। तो यहाँ पे चीटिंग यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 2, I would appreciate your blank softly. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जो अप्रिसिएट verb है इसके साथ भी जो है हमेशा जीरंड आती है, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा टॉकिंग, यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, मैं आपको जितनी verbs बता रहा हूं आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि आपको याद ही करनी पड़ेंगी, क्योंकि ये ऐसी verbs होती हैं इनके बाद हमेशा जीरंड आता है और ये क्वेश्चंस डायरेक्ट एग्जाम में पूछ लेता है। अगर आप लोगों को याद नहीं होंगी तो आप उसको सही नहीं कर पाएंगे, तो आप लोगों को हर हालत में ये याद कर लेनी है। तो I avoid blank my bus, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे ट्रैवलिंग होगा। तो यहाँ पे जो अवॉइड है, अवॉइड के बाद हमेशा जो है verb आएगी जीरंड, आप सभी लोग याद रखिए। अगला question, question number 4, he got accustomed to blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा।
जब भी आपको verb प्लस अकस्टम्ड टू देखने को मिले तो इसके साथ हमेशा जो है आपको जीरंट लगाना है। तो यहाँ पे ड्रिंकिंग यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 5, I am use to blank up late. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो जब भी सेंटेंस में आपको जो है verb प्लस यूज टू देखने को मिले तो इसके साथ भी हमेशा आप जो है जीरंट लगाएंगे। तो यहाँ पे इसका गेटिंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 6, I can't help blank loudly. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में आपको कांट हेल्प देखने को मिले तो कांट हेल्प के बाद आपको हमेशा आगे जीरंड लगाना है। तो यहाँ पे जीरंड कौन सा है, तो यहाँ पे टॉकिंग यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 7, I considered blank to Mumbai. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो कंसीडर लिखा हुआ है तो कंसीडर verb के साथ हमेशा आपको लगाना है क्या, ये लगाना है हमेशा जीरंड। आपको ये verb याद रखनी है क्योंकि आपको कंसीडर के बाद हमेशा जीरंड आती है, ये आपको याद रखना है। और verb प्लस अकस्टम्ड टू के बाद भी जो है आपको जीरंड लगाना है, ये भी याद रखना है। अवॉइड के बाद आपको जीरंड लगाना है। अप्रिसिएट के बाद भी आपको जीरंड लगाना है। एडमिट के बाद जो verb लगानी है ये आपको जीरंड लगानी है, ये verb आपको याद रखनी है। अगला question, question number 8, he delay blank the taxes. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो डिले जो verb है इसके साथ भी जो है ये जीरंड आती है, तो यहाँ पे पेइंग यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला question, question number 9, he denied blank my watch. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो डिनाई verb है, जो डिनाई verb है इसके साथ भी जो है आगे जीरंड आता है, तो यहाँ पे स्टीलिंग यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 8, I like dislike blank up late. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में आपको लाइक या फिर डिसलाइक देखने को मिल जाता है, लाइक या फिर डिसलाइक देखने को मिले तो इसके साथ हमेशा आपको जीरंड लगाना है। तो यहाँ पे जीरंड होता है verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस I N G, इसको जीरंड कहते हैं। तो यहाँ पे इसका गेटिंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 11, I enjoy blank television. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो एंजॉय जो verb है इसके साथ हमेशा जीरंड आती है, तो यहाँ पे वॉचिंग यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आई एंजॉय वॉचिंग टेलीविज़न ये इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 12, I feel like blank all the needy people. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो फील लाइक के बाद भी आगे जीरंड आती है, तो यहाँ पे हेल्पिंग इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 13, he finished blank his prayers. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे फिनिश के बाद जो verb आती है ये जीरंड आती है, तो यहाँ पे सेइंग यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 14, he imagines blank a rich man one day. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा।
तो इमेजिन के बाद भी जो आगे आता है ये जीरंड आती है, तो यहाँ पे क्या करेक्ट हो जाएगा, तो बिकमिंग यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 14, we kept blank for him. तो यहाँ पे जो कीप verb है इसके साथ भी हमेशा क्या आता है, तो ये आता है जीरंड, तो यहाँ पे इसका मीटिंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 15, we kept blank for him. तो यहाँ पे जो कीप verb है इसके साथ भी हमेशा जो है जीरंड आता है, तो यहाँ पे वेटिंग यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 16, I am looking forward to blank you. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। जब भी सेंटेंस में आपको लुक फॉरवर्ड टू जब भी देखने को आपको मिले तो इसके साथ हमेशा जीरंड आती है, तो यहाँ पे इसका मीटिंग करेक्ट हो जाएगा। लुक फॉरवर्ड टू के बाद हमेशा जीरंड आती है, तो यहाँ पे मीटिंग करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला question, question number 17, he doesn't mind blank disturbed. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो माइंड के बाद जो आगे आएगा ये हमेशा जीरंड आएगा, तो माइंड जो verb है इसके साथ हमेशा जो आएगा ये जीरंड आती है, तो यहाँ पे गेटिंग यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 18, I miss blank to India Gate. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो मिस के बाद हमेशा आपको जीरंड लगानी है, तो मिस के बाद जो आपको लगाना है ये हमेशा आपको जीरंड लगानी है, तो यहाँ पे इसका गोइंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 19, he postpone blank to Delhi. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि पोस्टपोन verb के बाद जो आगे आएगा ये क्या आएगा, तो ये आएगा जीरंड, तो यहाँ पे रिटर्निंग करेक्ट हो जाएगा। ही पोस्टपोन्ड रिटर्निंग टू दिल्ली, तो यहाँ पे रिटर्निंग करेक्ट हो जाएगा। पोस्टपोन verb के बाद हमेशा जीरंड आती है। अगला question, question number 20, I practised blank fast. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो जो प्रैक्टिस verb है इसके बाद हमेशा आपको जीरंड लगाना है, तो यहाँ पे इसका राइटिंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 21, he recommends blank stairs and not an elevator. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो रिकमेंड verb के बाद हमेशा आपको जीरंड लगानी है, तो यहाँ पे इसका टेकिंग करेक्ट हो जाएगा। रिकमेंड verb के बाद हमेशा आपको जीरंड लगाना है। अगला question, question number 22, I regret blank to party with him. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि रिग्रेट verb के बाद हमेशा आगे क्या आता है, तो ये जीरंड आती है, तो यहाँ पे गोइंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 23, I resent blank ill sometimes. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे रिसेंट जो verb है इसके साथ हमेशा जो आता है ये जीरंड आता है, तो यहाँ पे बीइंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 24, he resisted blank for help. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो रेसिस्ट verb के बाद हमेशा आपको जीरंड लगाना है, तो यहाँ पे इसका आस्किंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 25, I risked blank all alone at home. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो रिस्क जो verb है इसके बाद भी जो है जीरंड आएगा, तो यहाँ पे बीइंग करेक्ट हो जाएगा।
अगला question, question number 26, I suggested blank in a resort. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए कि सजेस्ट verb के बाद आगे क्या आता है, तो ये आता है जीरंड। तो यहाँ पे मैं ऐसी आपको verbs बता रहा हूँ जिन verbs के साथ हमेशा आपको जीरंड लगाना है। इस वीडियो में आपको ये बता रहा हूँ कि कौन सी ऐसी verbs हैं जिनके बाद हमेशा जीरंड आता है, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन यहीं से बनेगा, तो आपको ये verbs आपको याद रखनी है। अगला question, question number 27, I tolerated blank shouted at. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो verb है टॉलरेट, तो टॉलरेट के बाद जो हमेशा आएगा ये जीरंड आएगा, तो यहाँ पे बीइंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 28, I understand his blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो अंडरस्टैंड verb है इसके साथ हमेशा जीरंड आएगी, तो यहाँ पे अवॉइडिंग यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 29, doctors advice blank low fat milk. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो एडवाइस verb है इसके साथ हमेशा जीरंड आएगी, तो यहाँ पे ड्रिंकिंग करेक्ट हो जाएगा। Doctors advice drinking low fat milk, option drinking correct हो जाएगा। अगला question, question number 30, I couldn't stand blank insulted. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो स्टैंड verb के बाद हमेशा आपको जीरंड लगाना है, तो I couldn't stand getting insulted, तो ऑप्शन यहाँ पे गेटिंग करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number 31, I don't permit blank here. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है परमिट, तो परमिट verb के बाद हमेशा आपको क्या लगाना है, जीरंड लगाना है, तो यहाँ पे स्मोकिंग करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, आई क्विट ब्लैंक। तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे जो क्विट लिखा है तो क्विट के बाद हमेशा आपको जीरंड लगाना है, तो क्विट ऐसी verb है जिसके साथ जीरंड आता है, तो इस यहाँ पे स्मोकिंग करेक्ट हो जाएगा। इस वीडियो में मैंने आपको ऐसी verbs बताई हैं कि जिनके बाद हमेशा आपको जीरंड लगाना है। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको ऐसी verbs बताऊंगा कि जिनके साथ आप जीरंड भी यूज़ कर सकते हैं और इन्फिनिटिव भी यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।